Subscribe to Life's Corner and click on the bell icon for more updates. घर पे वेज पिज्जा बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा एक कटोरी, आटा एक तिहाई कटोरी, दही तीन बड़ा चम्मच, बेकिंग पाउडर एक छोटी चम्मच, बेकिंग सोडा एक छोटी चम्मच, ऑलिव ऑयल या फिर refined oil, pizza sauce, mozzarella cheese, chilli flakes, oregano, नमक स्वाद अनुसार। एंड टॉपिंग्स में हमें चाहिए एक पीली शिमला कटी हुई, एक लाल शिमला कटी हुई, एक हरी शिमला कटी हुई, स्वीट कॉर्न एक कप, टमाटर एक टमाटर और पनीर के टुकड़े। एक बड़े बोल में एक कटोरी मैदा ले लें और एक तिहाई कटोरी आटा ले लें। अब पिज़्ज़ा बनाने के लिए हमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, तो हमने एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर लिया है और एक छोटी चम्मच बेकिंग सोडा लिया है। इसको दो चम्मच तेल में मिक्स कर लिया है। तेल आप रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं और ऑलिव ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। इस ये पिज़्ज़ा को pizza बेस को फुलाने के लिए काम आता है, तो ये बहुत ज़रूरी है पिज़्ज़ा के लिए। अब जो हमारा आटा है उसमें तीन बड़े चम्मच हम दही के डाल लेंगे और एक पिंच नमक डाल लेंगे। अब इस आटे को अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर इसको अच्छे से पानी डाल डाल के सानना है। जितना अच्छा आप इस आटे को सानेंगे उतना ही अच्छा हमारा पिज़्ज़ा का बेस बनेगा। तो आटे को अच्छे से सानें और पानी हमें थोड़ा थोड़ा डालना है क्योंकि हमें आटे को बहुत सॉफ्ट बनाना है बट गीला नहीं करना है। अब इसी आटे में हम अपना बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर वाला मिक्सचर डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। आटे को सॉफ्ट रखना है, बहुत हार्ड नहीं रखना है और थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसको सानते रहिए। अब हमारा देखिए डो रेडी है। इसको हम बीस से तीस मिनट के लिए छोड़ देंगे ढक के और तब तक हम अपने टॉपिंग्स को रेडी कर लेते हैं। टॉपिंग्स के लिए हमने एक पैन में थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लिया है, आप रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। इसको आप थोड़ा गर्म कर लीजिए तेल को और फिर इसमें हमने अपनी सब्जियों को फ्राई किया है। बहुत ज़्यादा भी हमें फ्राई नहीं करना है, रेड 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 नहीं करना है, बस नॉर्मल सा फ्राई करना है कि जो कच्चापन है सब्जियों का वो बस चला जाए। तो सबसे पहले हमने प्याज को फ्राई किया है। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी सब्जियां फ्राई कर सकते हैं। हमने सारी सब्जियां अलग अलग फ्राई की हैं क्योंकि हमें अच्छे से उसको गार्निश करना है। अगर आप सारी सब्जियां एक साथ कर देंगे तो गार्निशिंग इतनी पिज़्ज़ा इतना सुंदर नहीं दिखेगा।
तो अभी हमने प्याज कर लिया है। अब आप शिमला मिर्च, हमने पीली वाली शिमला मिर्च, हरी हरी शिमला मिर्च, लाल शिमला मिर्च और हमने पनीर यूज़ किया है इसमें। आप अपने अकॉर्डिंग आपको जो सब्जियां पसंद हैं आप उन सब्जियों को अच्छे से फ्राई कर सकते हैं और थोड़ा सा नमक डाल दें तो pizza में थोड़ा सा टेस्ट आएगा। और इन सारी सब्जियों को हम अब फ्राई करके अलग-अलग बोल्स में निकाल लेंगे। अब जो हमारा pizza का डो है उसको एक बार फिर से अच्छे से सान लेंगे और इसको दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। इसमें हमारे दो मीडियम साइज़ के pizza रेडी हो जाएंगे। अब डो को अच्छे से हमें थोड़ा पहले हाथ से आप उसको पतला कर लो, थोड़ा थोड़ा सूखा मैदा डाल के, और फिर हमें इसको बेलना है गोल रोटी जैसा। बहुत ज़्यादा पतला रोटी जैसा भी नहीं बेलना है, थोड़ा सा मोटा रखना है क्योंकि pizza का बेस थोड़ा सा मोटा होता है। तो इसको हम रोटी के जैसे गोल शेप में बेल लेंगे और फिर इसको हम किसी फोर्क से प्रिक कर लेंगे, छेद करना है जिससे कि एयर पास होती रहे इधर से उधर। और जिस साइड से प्रिक किया है हमने उसको, उस साइड को हमें अब सेकना है तवे पे, हल्का सेकना है, बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना है क्योंकि उसी साइड हमें सब्जियां डालनी है अपनी, तो उसको हल्का सेकना है। अब हमारा एक साइड हो गया है, सिक गया, अब हमें दूसरी साइड से उसको सेकना है बेस को। और अब ये जो जो साइड हमारी थोड़ी सिक गई है उसके ऊपर हम pizza सॉस लगाएंगे। pizza सॉस आपको किसी भी नॉर्मल परचून की दुकान पे मिल जाएगी आराम से। आप इसको घर पे भी बना सकते हैं। अब हम इसके ऊपर मोज़रेला चीज़ डालेंगे। हमने अमूल का मोज़रेला चीज़ यूज़ किया, वो काफ़ी अच्छा होता है। तो पहले हम मोज़रेला चीज़ डालेंगे। अब हम इस पर अपनी टॉपिंग्स को अच्छे से सजाएंगे। आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी टॉपिंग्स ले सकते हैं और उसको अच्छे से सजा सकते हैं एक एक करके। टॉपिंग्स अच्छे से लगाने से pizza थोड़ा सा ब्यूटीफुल दिखता है, तो टॉपिंग्स को थोड़ा अच्छे से लगाएं। एक कॉर्न्स भी डाल दिए हमने। कॉर्न्स हमने फ्राई नहीं किए थे, कॉर्न्स हमने as it is sweet corn का पैकेट लाए थे, उसी को हम हमने डाला है। अगर आपको प्याज ना पसंद हो तो आप प्याज को अवॉइड कर सकते हैं। और ये हमारी टॉपिंग सारी pizza पे आ गई हैं।
टमाटर भी हमने फ्राई नहीं किए थे, टमाटर और स्वीट कॉर्न्स हमने फ्राई नहीं किए थे, बाकी हमने सारी सब्जियां फ्राई की थी। अब जब सारी सब्जियां डाल दी हैं तो इसके ऊपर से फिर से हमें अपना ग्रेटेड मोज़रेला चीज़ डालना है। बहुत ज़्यादा नहीं रखना है, बस थोड़ा थोड़ा डालना है, क्योंकि हमारी सब्जियां अगर हम ज़्यादा डाल देंगे तो हमारी सब्जियां दिखेंगी नहीं। तो हमें थोड़ा थोड़ा सा बस मोज़रेला चीज़ स्प्रिंकल करना है ऊपर से। अब और अब इसके ऊपर आप चिली फ्लेक्स डाल दीजिए अपनी, और अगर आपको ऑरिगेनो पसंद है तो थोड़ी ऑरिगेनो भी डाल दीजिए और फिर इसको ढक दीजिए पैन को। अराउंड फाइव मिनट्स के लिए सिम पे रखना है पैन को। और आप देख रहे होंगे कि आपका अब tastypizza रेडी है। आप देख रहे होंगे कितना कलरफुल, बिल्कुल pizzahut जैसा पिज़्ज़ा दिख रहा है। अब इसको हम चार पार्ट में काट लेंगे और अपने लव वंस के साथ इस लॉकडाउन में घर ही पे पिज़्ज़ा को एंजॉय करिए। और हमारी और भी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल्स को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।